तो आज की इस वीडियो में बात करें कि बहुत सारे स्मैकडाउन के स्टार्स भी इस बार RAW में आने वाले हैं, जो रेसलमेनिया RAW है। और Charlotte Flair ने भी अपना करेक्टर ब्रेक करा और तारीफ करे Rhea ripley की कि वो बड़े स्टार होने वाली है फ्यूचर में, उसके बारे में बात करेंगे। और Roman रेंस से भी पूछा गया था कि उनके हिसाब से ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम कौन है, तो उन्होंने क्या आंसर दिया उसके बारे में बात करें। ट्रिपल एच भी न्यू टैलेंट रिक्रूट कर रहे हैं wwe के फ्यूचर सक्सेस के लिए। Gable steveson के भी रेसलमेनिया प्लान्स क्या सजेस्ट हुए थे बैक स्टेज में, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए सीधा वीडियो पे चलते हैं। अगर वीडियो देख रहे हो तो चैनल को भी subscribe प्लीज कर देना। देखते हैं ट्वेल्व सब्सक्राइबर्स तक पहुंच चुके हैं, ट्वेंटी तक कब तक पहुंचते हैं, और वीडियो को भी लाइक कर देना। तो चलिए सीधा वीडियो पे चलते हैं। और दी माइकल के शो पे भी Roman रेंस से पूछा गया था कि उनके हिसाब से कौन सा एक ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम। उन्होंने कहा उनकी परफॉर्मेंस के हिसाब से वो खुद ही GOAT है, अभी वो कॉन्स्टेंटली पुश कर रहे हैं अपनी परफॉर्मेंस को। उन्होंने कहा वो टॉप गाय है wwe की और जो फेस है ये बिलियन डॉलर कंपनी के, इसलिए वो the greatest of all time है उन्होंने कहा। देखते हैं Roman रेंस और ब्रॉक लेसनर जो the biggest WrestleMania match of history में फाइट करने वाले हैं इस बार रेसलमेनिया 38 के नाइट टू के मेन इवेंट में। देखते हैं उसमें Roman Reigns as a unified champion बाहर आते हैं कि नहीं। और अब यूनिफाइड चैंपियन की बात हो ही रही है तो शायद से जो यूनिफाइड चैंपियनशिप होने वाली है रेसलमेनिया के बाद उसका नाम हो सकता है अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियनशिप। देखते हैं कौन आता है रेसलमेनिया 38 के मेन इवेंट के बाद जो बनता है अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन, या फिर उसका नाम कुछ और होगा। बस वो ब्लू स्ट्रिप वाली टाइटल वो मेरे को अच्छी नहीं लगी। आप सबको वो टाइटल कैसे लगी थी जो फोटो आई थी जिसमें सिर्फ ब्लू स्ट्रिप आई थी रेड की जगह, कमेंट्स में जरूर बताना। और हम जानते हैं पूरे मंडे नाइट RAW में पिछले दो हफ्ते से यही चल रहा है कि Seth रॉलिंस का ओपोनेंट कौन होगा, लेकिन अभी तक मिला नहीं है। रूमर्स तो आए थे वो कोडी रोड्स होगा, लेकिन अब Seth फ्रिकन रॉलिंस ने एक फोटो डाली है जिसमें vince मैकमैहन से उन्हें मैसेज आया है कि vince के ऑफिस से कोई उन्हें रीच आउट करने वाला और मीटिंग सेटअप होने वाली है कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर्स में। और उन्होंने कहा है कि vince मैकमैहन को चाहिए ऑफिस में Seth फ्रिकन रॉलिंस नाइन ए एम को मंडे को, और मंडे को मंडे नाइट RAW भी होती है लेकिन वो तो रात को होती है, तो नाइन ए एम देखते हैं ये मंडे नाइट RAW पे हमें सेगमेंट मिलता है कि नहीं। और रेसलिंग ऑब्जर्वर न्यूज़ लेटर से न्यूज आई है कि बहुत सारे लोग wwe कंपनी में सजेस्ट कर रहे हैं कि Gable steveson का डेब्यू मेनिया में होना चाहिए रेसलमेनिया 38 में, जिसमें वो स्लैम और पिन कर दे Omos को 20 सेकंड्स के अंदर ही। लेकिन ये अभी तक करंट प्लान है नहीं wwe के। देखते हैं Gable steveson डेब्यू करते हैं रेसलमेनिया 38 में या फिर उसके बाद करेंगे, क्योंकि वो बहुत ही जल्दी डेब्यू तो करने वाले हैं वापस से। wwe ने फेसबुक पे भी फोटो डाली थी हाइप करते हुए कि हु विल पिन Omos, क्योंकि Omos भी एकदम से थोड़ा सा सही रन स्टार्ट हुआ जिसमें वो हर हफ्ते डोमिनेंट दिखते हैं। Gable steveson उनको पिन करके स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग ऑफ द करियर में उन्हें बूस्ट तो मिल सकता है। और देखते हैं उनका फ्यूचर कैसे जाता है wwe में। और ट्रिपल एच रिटायर तो हो चुके हैं रिंग कंपटीशन से, लेकिन वो, वो अभी और भी wwe के फ्यूचर टैलेंट को ढूंढ रहे हैं और रिक्रूट भी कर रहे हैं। उन्होंने कहा है अभी ESPN में, उन्होंने कहा अभी उनका बिगेस्ट फोकस है फ्यूचर टैलेंट को क्रिएट करना। उन्होंने कहा ये मेकिंग है wwe के सक्सेस को और जनरेशन तक कंटिन्यू करने के लिए। देखते हैं उन्होंने NXT black and gold brand तो बहुत ही मस्त बनाई थी एक टाइम पे, चाहे बाद में अब उसका कुछ भी हो रहा हो, लेकिन उन्होंने नए टैलेंट को बहुत ही अच्छा करा था, जैसे बहुत सही टैलेंट भी थे शिंसुके नाकामुरा भी आए थे, लेकिन अब अलग ही है। और जॉनी गर्गानो और टोमासा सियाम्पा की भी राइवलरी बहुत ही मस्त थी और उनके मैचेस तो हम जानते हैं कितने मस्त और ब्रूटल भी होते हैं। और अभी अपनी SmackDown women's champion Charlotte Flair से भी पूछा गया था कि अपने वो मैच के बारे में थोड़ा बताया जो मनी इन द बैंक में हुआ था Rhea ripley के अगेंस्ट, तो उन्होंने कहा वो definitely one of the top match रहा है Charlotte Flair का और फेवरेट भी रहा है वन ऑफ द. और उन्होंने कहा था कि उन्होंने अनइंटरेस्टेड क्राउड, मतलब हम जानते हैं तब बेकी वेकी के भी चांस हो रहे थे जब इन दोनों का मैच चल रहा था मनी इन द बैंक में, तो लास्ट में उन्होंने दिस इज ऑसम से अभी चांट सुने थे हमने, क्योंकि ये मैच एक्सपेक्टेशन से बहुत ही अच्छा डिलीवर भी करा था इन दोनों ने। और उन्होंने कहा कि Rhea ripley फ्यूचर है वुमेन्स डिवीजन की, और उन्होंने ये भी कहा कि उनके लिए बहुत ही रिस्पेक्ट भी है Charlotte Flair के पास, और उनको पता है कि फ्यूचर में एक और बार इन दोनों का पाथ क्रॉस होने वाला है, मतलब इन दोनों का मैच फ्यूचर में होने वाला है। उन्होंने कहा है देखते हैं फिर से इन दोनों का मैच कब होता है, और बस स्टोरी लाइन अच्छी होनी चाहिए क्योंकि और थोड़ी ब्रूटल होती है तो ज्यादा इंटरेस्ट भी आता है दोनों की स्टोरी लाइन, और मैच के लिए भी ज्यादा एक्साइटेड होते हैं। जैसे अभी रोंडा राउजी और Charlotte Flair की भी हो रही है फ्यूड, और Charlotte Flair को हम जानते हैं कि क्रिटिसिज्म भी मिलता है कि बार बार वो हमेशा चैंपियनशिप लाइन में आते रहती है, तो इस पे उन्होंने कहा कि कभी भी सेम क्रिटिसिज्म किसी भी मैन को नहीं मिलता। उन्होंने कहा ये ऐसा बिजनेस है जिसमें हर बंदे को चैंपियन बनना होता है, और उन्होंने कहा अगर तुम चैंपियन हो मतलब तुम हार्डेस्ट वर्कर हो लॉकर रूम में। आप सब बताना कि सिर्फ वुमेन को हिट मिलता है जब वो बार बार चैंपियनशिप के लिए आते हैं। पहले Roman Reigns को भी मिला था जब वो फेस थे, लेकिन फिर उनके कैरेक्टर में जो एवोल्यूशन आई हील बनने के बाद वो बहुत ही सही आई। और अब जो wrestlemania RAW होने वाली है अब ट्यूसडे को इंडिया में, मतलब उसमें भी बहुत सारे Smackdown के रोस्टर के जो पार्ट है वो भी आने वाले हैं इस बार, जैसे अपने tribal chief universal champion Roman Reigns भी आने वाले हैं ब्रॉक लेसनर के सामने, the Miz versus Rey Mysterio भी होने वाला है, R K Bro versus the Usos भी, और एक वुमेन्स का मैच होने वाला है queen Zelina, Carmella, Shayna Baszler and Natalya versus Sasha Banks, Naomi, Rhea Ripley and Liv Morgan. PW Insider से ये न्यूज आई है। तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को भी प्लीज subscribe कर देना भाई, बड़ी मेरा बारह से ज्यादा तो भाई subscribe कर लो, प्लीज subscribe जरूर करना जो भी ये वीडियो देख रहे हैं। तो मिलते हैं कल फिर ढेर ढेर सारी न्यूज के लिए, तब तक के लिए बाय बाय।